कि है कि हेलो फ्रेंड्स स्वागत आपका हमारे चैनल पर जिसका नाम है प्रत्वि स्टेडी पॉइंट आज हम लेका है प्रोडक्शन टेक्निलोजी सेकेंड के 20 इंपॉर्टन को जो विगत परिक्षाओं में पूछे गए हैं जिन में से कुछ कुछ और जो आपके आने वाल और सीजिए मशीन और और उटोमेशन के इंपॉर्डन कोशन में बना चुका हूं वर दिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा चाहे तो वहां से देख सकते हैं तीन सब्जेक्ट पढ़ाए थे मैंने इस समिस्टर के कुछ बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि सर क्या कि इसमें जो सबसे पहला इंपॉर्टन कोश्चन है वह है कॉपिंग सिस्टम प्रतिलिपिन मशीन अपको पता है इसमें तीन होते हैं हमारे पास मेकैनिकल सिस्टम और हैड्रोलिक सिस्टम आप यह माल लिजिए यह कुश्टन आपका आना है तीनों पार्ट आप इसलिए लिखें कि यह पता नहीं होता कौन सा कॉपिंग सिस्टम आ जाए तो आप यह जरूर त्यार करके जाएं पहले चैप्टर से दस नम्मर का आएगा ठीक है दो कोश्चन तो इसलिए यहां पर ज्यादा आपको मिलें हैं नेक्स्ट इंपॉर्टन कोश्चन सेमी ऑटमेटिक लेट जिसे अर्दूसवचालिट खरात कहते हैं यह दो तरह की होती है टर्रेट लेट और कैप्स्टन लेट तो आपको यह दोनों पढ़ने है कि कोश्चन कभी कभी ऐसे भी आ जाता है कि समी ऑटमेटिक लेट क्या होती है कि किसी एक कमर्णन कीजिए यह टर्ट लेट और कैप्स्टन लेट में अंतर बताईए समझ लेट आप यह आ जाए कि टरेट लेट क्या है यह एक लेट क्या है तो एक ही कोश्चन में 3-4 तरीके से पूछ सकते हैं तो आप इसको इस को सब्ढ़ लेंगे तो यह उस्टन आपका हो जाएगा तीसरा इंपोर्टन्ट है कि मल् गर्चन और इसकी विधिया इसके कुछ मैथर्ड है वह आप जरूर पढ़ लें तो यह चार टॉपिक मैंने लिखे हैं फर्स चैप्टर में दो आएंगे तो दस नम्मर का आपका पहले चैप्टर से हो जाएगा तो यह आप जरूर अच्छे से तैयार कर लें आगे चलते हैं प्लास्टिक का चैप्टर जो है तो से एक इंपॉर्टेंट कोश्चन जो लगवा घर साल आता है थर्मो सैटिंग और थर्मो प्लास्टिक कभी वह इन में डेफिनेशन पूछ लेता है कभी अंतर पूछ लेता है तो आप इनको दोनों को पढ़ोगे तो आपका पूरा एक कोश्चन हो जाएगा नेक्स्ट है प्लास्टिक मोल्डिंग मैथट यहां पर आपके पास चार मैथट है तो यह मैथट जो है नाम से भी पूछ लेता कभी कभी अलग से की इंजेक्शन मॉल्डिंग क्या है यह नाम से पहले भी आ रखा है ठीक है ट्रांस्फर पर इसके बाद सर्फेस ट्रीट्मेंट और करतन नोजार होते हैं उनका सर्फेस ट्रीट्मेंट किस प्रकार किया जाता और इसके क्या फायद है यह आपको पढ़ना अच्छा कुस्चन है नेक्स्ट इंपोर्टेंट है सिंगल पॉइंट टूल जो आपके डाइग्राम बनते हैं ठीक है रेक एंगल किलेरेंस एंगल तो वह वाला जो डाइग्राम आपको वह जरूर पढ़के जाना एकल बिंदू करतन और तता उसके जितने कोण होते हैं ठीक है कुशन नंबर 10 टूल वियर और टूल लाइफ और घिसाफ तता ओजार आयू चोटे चोटे टॉपिक है और टेलर की ओजार आयू की समीकराण टेलर टूल लाइफ एक्क्वेशन यह शॉर्ट नॉट लिखने को आ सकता है कि टिपनी लिखने पर तो आप यह पढ़के जाएं क हाने तो ड्यो तो में ड्यागरण की प्रेक्टिस करें णा ड्यागराम बना के थ्योरी तो आप लिखी देते हूं लिक Kazakhstan मेंने इसमें तो यश्यार करने आज़र कर लेना इसके बाद हैं यह टॉपिक मैंने पढ़ा भी रखा जस्ट इन टाइम इंपॉर्टन टॉपिक है जीरो डिफेक्ट भी मैंने पढ़ा रखा है यह इंपॉर्टेंट है चैप्टर जो है तो यह आप जरूर पढ़के जाना सुनने दोस अवधारना यह जरूर इसमें से कुर्ष्चन आएगा सब्सक्राइब कर लोगे तो वहां भी काम करेगा यह फायदा इसका ठीक है ऐसे यह कुर्ष्चन और बच्छों रोबोट टेक्नलोगी यह भी सीएंसी मचीन में यहां पर भी है बेसिक रोबोट के बारे में पढ़के जाना कि रोबोट क्या होते हैं रोबोट के मोशन क्य मसीन यह सब लिखने को आएंगे पास नमबर में डूइट राइट फरस्टाइम यह भी नया टॉपिक है ठीक है तो यह आप पढ़ लए तो यह जो टूइट राइट फरस्टाइम यह जीरो डिफेक्ट और जी आइटीन में से एक टॉपिक जरूर आएगा ठीक है आप यह टीक है यह आपके इंपॉर्टेंट है इन्हें जरूर त्यार कर लेना ठीक है तो बच्चों यह आपके देखे 20 कोश्चन हो गया है प्रोडक्शन टेक्नलोजी सेकेंड के उमीद करता हूं यह आपको आप जरूर तयार करें तयारी आपकी होई गई होगी एक्जाम के